हेलो गाइस मैं मैं Ali from Saran Bihar and you are watching Miracle Unique classes. मैं फिर से ले आया हूँ आपके लिए एक छोटी सी वीडियो और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ Excuse Me पे। यानी Excuse Me एक ऐसा वर्ड है जो बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल में आता है, इसका प्रयोग बहुत ही ज़्यादा लोगों के द्वारा किया जाता है। लेकिन क्या आप जानते हो कि Excuse Me का प्रयोग किन किन situation में करना चाहिए? वैसे लोगों को बस एक या दो situation पता रहती हैं और बाकी की सिचुएशंस उन्हें पता नहीं होती है। तो उन सिचुएशंस को बताने के लिए मैं लेकर के आया हूँ आज की ये वीडियो। सो आपसे गुजारिश होगी कि इस वीडियो को आप एंड तक देखिए और समझिए कि Excuse Me का यूज़ आपको कहाँ कहाँ करना है। आप तो जानते हो कि अच्छी अंग्रेजी बोलने के लिए कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जिनसे परिचित होना, जिनसे वाकिफ़ होना हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर उन शब्दों की जानकारी हमें ना हो तो फिर हम एक अच्छी अंग्रेज़ी नहीं बोल सकते हैं। और इंग्लिश एक ऐसी भाषा है जो हर लैंग्वेज में मिक्स करके बोली जाती है। आप भोजपुरी बोलते हो तो भी, हिंदी बोलते हो तो भी, बंगाली, मद्रासी जैसे लैंग्वेजेस बोलते हो तो भी आपको अंग्रेजी के कुछ शब्दों का इस्तेमाल करना ही होता है। तो उन्हीं शब्दों में से कुछ शब्द जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वैसे शब्द मैं लेकर के आया हूँ आपके लिए और मैंने सोचा कि इस वीडियो में मैं आपको बताता चलूं। जैसे कि पिछली वीडियो में मैं आपको बता चुका हूं हेलो के बारे में, हाई के बारे में, best of luck, all the best, इस तरीके के जो भी वर्ड्स होते हैं, जो भी एक प्रकार के फ्रेजेस होते हैं जो एक दूसरे के साथ बोले जाते हैं अलग अलग situation के अकॉर्डिंग, तो ठीक उसी प्रकार से ये Excuse Me भी है जो मैं आपके लिए लेकर के आया हूँ। और it is very essential for all the students, all the people जो पढ़ने वाले हैं उनके लिए भी और जो नहीं पढ़ने वाले हैं उनके लिए भी। तो शुरू करते हैं आज का लेसन, आज की वीडियो। आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं Excuse Me किन किन सिचुएशंस में बोला जाए। सबसे पहले जान लेते हैं कि Excuse Me का मतलब होता क्या है। एक्सक्यूज एक वर्ब है, E X C U S E, excuse एक वर्ब है जिसका मतलब होता है क्षमा करना, माफ़ करना। और मी तो आप जानते हो, मी मीन्स मुझे, यानी मुझे माफ़ करना या मुझे क्षमा करना। जब भी कोई ऐसी situation कहनी हो तो मुझे माफ़ करना या मुझे क्षमा करना, छोटी छोटी गलतियां हो या फिर छोटे मोटे सिचुएशंस हो तो वहाँ पर हम Excuse Me कहते हैं। तो फिर आपके मन में ख्याल आएगा कि सॉरी कब बोलें, तो मैं उसके बारे में भी आपको बताऊंगा कि सॉरी कब बोलना होता है। देखिए, जब छोटी छोटी तकल्लुफ़ें हम करते हैं ना, छोटी छोटी तकल्लुफ़ें जब हमें करनी होती है तो हम पहले Excuse Me कहते हैं। किसी को डिस्टर्ब आप कर रहे हो या और भी कुछ, जो कि मैं बारी बारी से आपको एक situation बताने वाला हूँ। तो सबसे पहली situation कि आपसे कोई भी छोटी सी गलती हो जाए तो आप Excuse Me कहना। इसका मतलब होगा कि माफ़ करना मुझे, क्षमा करना मुझे, या माफ़ कीजिएगा मुझे, क्षमा कीजिएगा मुझे। तो इस तरीके से आप Excuse Me बोलते हो। ओके, किसी को इंटेरोगेट करने के लिए भी लोग Excuse Me बोलते हैं। मान लो कि दो चार लोग बातें कर रहे हो और आप वहाँ पर जाते हो, किसी एक से आपको कोई काम रहता है या बात करनी होती है, तो आप ऐसे ही जा कर के अपनी बातें नहीं रख देते हो, बल्कि आप सबसे पहले अपनी गलतियों का क्षमा मांगते हो, उसके बाद बातें कहते हो। तो सबसे पहले आपकी शुरुआत होनी चाहिए Excuse Me कह के। जब आप Excuse Me कहोगे तो उन्हें लगेगा कि भाई इसको कोई ना कोई बात कहनी है, कोई ना कोई इसको काम है और इसने जो इंटरफेरेंस किया है इसके लिए ये क्षमा चाहता है। तो वो लोग आपकी बातों को बहुत अच्छे तरीके से सुन पाएंगे ओके, और बुरा भी नहीं मानेंगे कि आपने डिस्टर्ब किया। क्यों? क्योंकि पहले ही आपने अपनी गलती की माफ़ी क्षमा मांग ली है कि भाई Excuse me, यानी मुझे माफ़ करना। अगर आपको छींक या खांसी आ रही हो, आज तो छींक खांसी से लोग काफ़ी बच रहे हैं, ओके, है ना, तो अगर आपको छींक या खांसी आ रही हो, दो चार लोगों के आप बीच में हो, तो आप अपने मुंडी को घुमाते हुए या थोड़ा सा साइड होते हुए Excuse me कह करके आप छींकते या खांसते हो, यानी ये कहने के लिए कि क्षमा करना नेचुरल है ना, इसलिए ये तो सबके साथ होता है। सो आप वहाँ पर Excuse me कहते हो तो इसका मतलब होता है कि क्षमा करना, माफ़ करना, यानी हम दोनों के बीच में या आप लोगों के बीच में जो थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस हुई मेरे छींकने से खांसने से, उसके लिए मैं क्षमा चाहता हूँ। तीसरी चौथी situation ये होगी कि अगर आप किसी टैक्सी में, टेंपू में, बस, ट्रेन इत्यादि में आप एंटर करते हो और बगल वाली सीट पे थोड़ी सी जगह होती है और आप ये कहना चाहते हो कि भाई थोड़ा सा खिसक जाना या थोड़े से खिसक जाइएगा, तो ऐसी situation में आप ये सब ना कहे कि आप सिर्फ कहोगे Excuse me, तो वो बंदा आवश्यकता अनुसार समझ लेगा कि आप क्या कहना चाहते हो और तब जा कर के वो आपको जगह दे देगा या फिर आपसे कहेगा कि भाई जगह नहीं है, या फिर आप खुद ही चले जाओ, अपना पैर को समेट लेगा। तो इस तरीके से आप वहाँ भी Excuse me कहते हो, यानी क्षमा करना, माफ़ करना, मैं बैठना चाहता हूँ, उसमें ये situation लगी हुई है। तो जो हाईली क्वालिफाइड हैं, जो पढ़े लिखे लोग हैं, शहर के लोग, नगर के लोग, वो लोग तो आवश्यकता अनुसार समझ ही लेते हैं कि मतलब ये बंदा क्या कहना चाहता है, तो वहाँ पर भी आपको Excuse me कहना चाहिए। अगर आप किसी पार्टी, संगठन इत्यादि में बैठे हुए हो और वहाँ से आपको थोड़ी देर के लिए उठ करके जाना हो, दो मिनट, चार मिनट या पाँच मिनट के लिए, तो आप ऐसे ही उठकर नहीं चले जाओगे। आप कहोगे Excuse me, उसके बाद वहाँ से आप उठोगे और जाओगे। इससे ये बोध होगा, इससे ये पता चलेगा कि भाई ये बंदा मतलब हमेशा के लिए नहीं जा रहा है, ये बस कुछ पल के लिए, कुछ क्षण के लिए जा रहा है, इसलिए ये क्षमा चाहता है, बस थोड़ी देर में आ जाएगा। इसमें ये situation छिपी रहती है, तो वहाँ भी आप Excuse me कहते हो। ओके, किसी को इंट्रोगेट करना होता है, जैसे कि कोई खड़ा हो, है ना, किसी दूसरी तरफ देख रहा हो, आपको अपनी तरफ उसे आकर्षित करना हो या तकाना हो या दिखाना हो, तो आप कहते हैं Excuse me भाई, excuse me bro, excuse me sis. इस तरीके से आप Excuse me कहते हो, वो बंदा आपकी तरफ देखता है और अपनी बातें आप कहते हो। तो Excuse me की जगह पर हेलो भी लोग कहते हैं, हेलो, हेलो भाई, हेलो, आप मेरे पैर पे खड़े हो, है ना। इस तरीके से ध्यान को आकृष्ट करने के लिए हेलो भी कहते हैं, Excuse me भी कहते हैं। ओके, और भी कई सिचुएशंस हैं Excuse me की, है ना, लेकिन बस आप ये समझ लो कि थोड़ी सी भी आप अगर किसी को डिस्टर्ब कर रहे हो तो सबसे पहले आपको Excuse me कहना चाहिए। अगर आप ऐसा कहते हो ना तो आप पढ़े लिखे समझे जाओगे, आपकी रिस्पेक्ट बढ़ जाएगी, क्योंकि आपको पता है कि पढ़े लिखे लोगों की पहचान उनकी बातों से, है ना, उनके व्यवहारों से, उनके आचरण से होती है, क्योंकि अंदर कोई घुस कर देखता नहीं कि भाई कौन कितना पढ़ा लिखा है। ओके, हमारा आचरण ही हमें महान बनाता है, हमें रेस्पेक्टेबल बनाता है, हमें ऑनरेबल बनाता है। सो हमें चाहिए कि हम बात ही बात में, यानी बात ही बात में हम कुछ ऐसे शब्दों का प्रयोग करें जिनसे लोगों को तकलीफ़ न पहुंचे, लोगों को हर्ट ना हो। सो डियर स्टूडेंट्स, और भी Excuse me के बहुत सारे प्रयोग हैं। और हाँ, सुबह शुरुआत में मैंने बात की थी आपसे कि सॉरी और Excuse me दोनों का तो मतलब होता है माफ़ी मांगने के लिए, लेकिन सॉरी का अपना एक अलग situation है, ठीक है। आपसे कोई गलती हो गई, है ना, आपसे गलती हो गई, और गलती ये कोई छोटी मोटी गलतियाँ नहीं, थोड़ी बहुत बड़ी गलतियों के लिए तो आप सॉरी कहते हो। और ये है कि आप गलती कर रहे हो, आप डिस्टर्ब कर रहे हो थोड़ा बहुत, डिस्टर्बेंस होना चाहिए। देखिए situation में डिस्टर्बेंस होना चाहिए, थोड़ी बहुत डिस्टर्बेंस हो रही है तो आप पहले ही आगात करा देते हो, अलर्ट करा देते हो कि भाई ये मेरे से गलती हो रही है या मैं आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ, इसलिए आप Excuse me कहते हो। तो सॉरी के स्थान पर Excuse me और Excuse me के स्थान पर सॉरी नहीं कह सकते हो। नेक्स्ट video मैं आपके लिए लेकर के आया आऊँगा सॉरी का भी प्रयोग। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि Excuse me और सॉरी में क्या फ़र्क है, और दोनों के फ़र्क को मैं बहुत ही अच्छे तरीके से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तब आपकी सारी कन्फ्यूजनें ख़त्म हो जाएंगी कि Excuse me कब कहना है और सॉरी कब कहना है। सो डियर स्टूडेंट्स, हम मिलेंगे नेक्स्ट video में। अगर video अच्छी लगी हो तो आप शेयर थोड़ा कर देना, और video को लाइक वाइक आप करना या ना करना, लेकिन शेयर कर देना। और अगर मेरे पढ़ाने के तरीके अच्छे लगे हों, है ना, तो आप मेरे चैनल Miracle Unique classes को सब्सक्राइब भी कर सकते हो, क्योंकि मेरी वीडियोज बहुत ही डिफरेंट आया करती है, काफ़ी अलग आया करती है। सो मिलेंगे नेक्स्ट video में। Bye bye, take care.